अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स, अब ब्रीफ इंट्रोडक्शन टू टेंस आज की वीडियो का टॉपिक होगा। सो डोंट बी टेंस। किसी ने टेंस का नाम सही ही रखा है कि इसने हमें स्टूडेंट लाइफ में बहुत ज़्यादा टेंस किए रखा, यानी बहुत ज़्यादा परेशानी दी और टेंशन दी। लेकिन अब मैं इस वीडियो में टेंस को बहुत इजी वे में उर्दू में बयान करूंगी। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे what are tenses, what are the types of tenses and how the types of tenses are formed. इनको सबको उर्दू में हम इजी वे में बयान करेंगे। So welcome to my channel learning studio 786। The word tense is derived from Latin word tempus means time, यानी कि टेंस जो लफ्ज़ है वो लैटिन के वर्ड टेम्पस से डिराइव्ड किया गया, इसे अख्ज़ किया गया, जिसका मतलब है टाइम। टाइम मतलब ज़माना या फिर वक्त। डियर व्यूअर्स, जैसा कि हम जानते हैं कि टेंस का मतलब ही टाइम है। यहाँ पे हमें पता चला कि time is the most important factor in tense, यानी टेंस में सबसे ज़्यादा अहम चीज़ क्या होगी? टाइम। टाइम यानी वक्त को हमें देखना होगा। दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है एक्शन, इंसान का अमल यानी वो काम उसने कब किया, किस तरह से किया। तो इस तरह से टाइम और एक्शन को मिलाने से टेंस बनता है। अगर हम टाइम को देखें यानी ज़माने को देखें तो ज़माने तो तीन तरह के होते हैं। वक्त को हम देखते हैं, एक होता है प्रेजेंट, सेकंड वन है पास्ट और फ्यूचर। उर्दू में इसे बोला जाता है हाल, माजी, मुस्तकबिल। प्रेजेंट वो दौर होता है यानी मौजूदा, जिसमें हम मौजूदा कंडीशन में हैं तो वो प्रेजेंट है। पास्ट है गुजरा हुआ, माजी जिसे बोला जाता है, जो गुजर चुका है। और फ्यूचर आने वाला, अनप्रिडिक्टेबल, जिसे हम बिल्कुल भी नहीं जानते। तो मुस्तकबिल वो होता है आने वाला ज़माना। तो इस तरह हमने देखा कि ज़माने तीन होते हैं यानी वक्त तीन तरह के होते हैं। अब हमने देखा कि ज़माने तीन होते हैं, इसी तरह से टेंस भी ज़माना यानी वक्त ही होता है। और देयर आर थ्री Tenses यानी वक्त भी तीन है, ज़माने भी तीन हैं, तो टेंस भी तीन ही हैं। तो वही हैं प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, हाल, माजी और मुस्तकबिल। जिस तरह हमने टाइम के बारे में डिस्कस किया था कि मौजूदा, गुजरा हुआ, आने वाला है, इसी तरह हम यहाँ पे टेंस को डिस्कस करते हैं कि टेंस तीन तरह के होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। डियर व्यूअर्स, हमने इसको इन डिटेल पढ़ना है, इसलिए याद रखिएगा कि ये बेसिक टेंस हैं यानी बुनियादी टेंस, हमने इनको अच्छे से याद रखना है। दूसरी आपने चीज़ ये गौर करनी है कि मैंने बेसिक टेंस को प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर को ब्लैक कलर में दिया है। आपने एक कलर याद रखना है कि कलर ब्लैक है और बेसिक टेंस तीन है, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। यहाँ तक को यहाँ तक तो आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अब हम आगे चलते हैं, ये देखते हैं कि आगे टाइप्स ऑफ टेंस कैसे बनती हैं।
चीज़ जो मैंने आपको जहन में रखने के लिए कहा था वो ये था कि टेंस बनते हैं टाइम और एक्शन से। टाइम के बारे में हम जान चुके हैं, अब हम एक्शंस की बात करेंगे। Every tense has four conditions और फोर एक्शंस। हमने देखा कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ में फोर एक्शंस होते हैं। पहला होगा इंडेफिनेट, सेकंड वन है continuous, perfect and perfect continuous. Indefinite को बोला जाता है मुतलक, उर्दू में बोला जाता है। कॉन्टिन्यूस को जारी, परफेक्ट मुकम्मल, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस मुकम्मल जारी। इंडेफिनेट जो टेंस होता है ये अनलिमिटेड टाइम के लिए होता है, जिसमें मखसूस टाइम का पता नहीं होता, ये अनलिमिटेड टाइम के लिए होता है। कॉन्टिन्यूस के बारे में ये है कि ये जारी हालत में है, इन प्रोसेस है। जो एक्शन यानी काम शुरू हुआ था वो मुकम्मल नहीं हुआ, वो अभी तक जारी हालत में है। परफेक्ट में एक्शन मुकम्मल हो चुका है, यानी जो काम शुरू किया था वो मुकम्मल हो चुका है, बहुत हद तक कंप्लीट है। अब आप सोचेंगे अब अगर परफेक्ट कंप्लीट है, कॉन्टिन्यूस जारी है, तो फिर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का क्या मतलब बना? परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का मतलब वो एक्शन जो वक्त के मौजूदा वक्त के मुताबिक कुछ मुकम्मल हो गया है और कुछ इन फ्यूचर मुकम्मल हो जाएगा। सो ये भी याद रखना कि एक्शन को रेड कलर में बयान किया गया है ताकि हम अच्छे से समझ सकें। अब यहाँ पे देखिए three times present, past, future और फोर कंडीशंस दी जा चुकी हैं, indefinite, continuous, perfect and perfect continuous, ये हैं कंडीशंस। अब हम टाइम को मिलाते हैं एक्शन के साथ, present indefinite, present continuous, present perfect and present perfect continuous. इस तरह से हमारे क्या बने, four types of present tense complete हो गए। अब हम बात करते हैं पास्ट टेंस की। पास्ट टाइम है, कंडीशन से हमने मिलाना है past indefinite, past continuous, past perfect, past perfect continuous tense. यहाँ भी हमारी फोर टाइप्स कंप्लीट हो गई, पहले फोर टाइप्स और अब ये फोर एट टाइप्स हो गई। अब फ्यूचर के बारे में डिस्कस करते हैं। फ्यूचर टाइम है, अब हमने इसको नेक्स्ट एक्शन से मिलाना है। Future indefinite, future continuous, future perfect and future perfect continuous. इस तरह से यहाँ हमारी फोर टाइप्स और कंप्लीट होगी और total three multiply four is equal to twelve. तो इस तरह से हमारी ट्वेल्व टाइप्स हो गई। यहाँ पे बच्चे आप लोगों ने ये गौर करना है कि जो प्रेजेंट यानी टाइम को मैंने ब्लैक कलर से और एक्शन को रेड कलर से डिफाइन किया है, यानी यहाँ पे लिखा है। तो यहाँ पे हम टाइप्स को मैं वन बाय वन पढ़ती हूँ। Present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous. Present ये हमारा टाइम है और यहाँ पे दूसरे रेड कलर में हमारी एक्शंस हैं जिसे हम कंडीशंस भी बोलते हैं। फोर टाइप्स ये हुई। नेक्स्ट फोर टाइप्स ये हैं past indefinite, past continuous, past perfect, past perfect continuous. यहाँ पे पास्ट टाइम है और यहाँ पे नेक्स्ट फोर वही एक्शंस यानी कंडीशंस हैं, हमने इनको मिक्स कर दिया तो ये क्या बना, मैच किया तो ये बना past indefinite, past continuous, past perfect and past perfect continuous. इस तरह से हमारे eight types of tenses complete हुई और अब हमने ये बनाना सीखा है कि किस तरह टाइम और एक्शन को मिलाने के बाद हम लोग टाइप्स ऑफ टेंस बनाते हैं। लास्ट पे मैं डिस्कस करती हूँ फ्यूचर को। फ्यूचर जैसा कि आप जानते हैं हमारे पास टाइम है और बाकी हमारे पास फोर एक्शंस हैं, कंडीशंस हैं, हम इनको आपस में मिलाएंगे तो टाइप्स ऑफ Tenses बन जाएंगी। Future indefinite, future continuous, future perfect and future perfect continuous. यहाँ भी four types of tense complete हो गई। डियर व्यूअर्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों ने ये सीखा होगा कि टेंस क्या होते हैं और टेंस की टाइप्स कितनी हैं और ये टाइप्स किस तरह से बनाई जाती हैं। टाइम और एक्शन को किस तरह से मिलाने से टाइप्स ऑफ टेंस बनती हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं डिस्कस करूंगी कि टेंस की पहचान कैसे होती है और इसकी फॉर्मेशन कैसे होती है, कैसे इसमें हेल्पिंग वर्ब या वर्ब्स को यूज़ किया जाता है। सो यहीं पे इस वीडियो का इख्तिताम होता है।